Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम लोग कुछ डिफरेंट करने वाले हैं। तो आज की वीडियो में हम लोग UP BEd के जो एंट्रेंस एग्ज़ाम होते हैं उसमें जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आए थे analogy से रिलेटेड उनको करने वाले हैं। तो मैंने थोड़े से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन सिलेक्ट करके लिखे हुए हैं, तो हम उन्हीं को सॉल्व करेंगे, ठीक है। ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं बनाएंगे, तो वीडियो को आपने ध्यान से देखना है और ध्यान से सुनना है कि मैं क्या कह रहा हूँ, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो analogy, जैसा आपको पता है कि बहुत सारे वर्ड्स होते हैं, डाटा होता है, ठीक है, उनमें रिलेशन होता है, ठीक है, वही हमारा analogy होता है, ठीक है। तो उससे रिलेटेड जो हमारे क्वेश्चन है उनको हम बारी बारी से करेंगे। यहाँ पे टोटल मैंने आठ क्वेश्चन जो इम्पोर्टेंट हैं वो भी नोट किए हैं, ठीक है। तो बारी बारी से इनको करते हैं। अब जैसा आपको फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है, यहाँ पे लिखा है आगरा और उसके साथ में जो ऑप्शन दिया है वो है ताजमहल, ठीक है। तो जैसा हमें पता है कि जो ताजमहल है वो आगरा में है, ठीक है। तो ये वाला जो हमारा क्वेश्चन है वो हमें, सॉरी, ठीक है, तो ये जो हमारा क्वेश्चन है वो हमारा UP BEd 2011 में आया था, ठीक है, जो उसका एंट्रेंस था, ओके। तो इसके जो ऑप्शन दिए ना हमने वो मैच करने हैं। अब देखना है, सबसे पहले क्या होता है, जो हमारा आंसर होता है ना वो हमारे क्वेश्चन में ही छुपा हुआ होता है। अब जैसे कि आप देखो, ये बोलता है कि आगरा और ताजमहल, अब इन दोनों में क्या कनेक्शन है कि जो ताजमहल है वो आगरा में सिचुएटेड है, ठीक है, कि जो हमारा ताजमहल है वो आगरा में स्थित है, ओके। तो अब इन चारों ऑप्शन में से हमने देखना है कि इसके साथ और क्या मैच कर रहा है। अब जैसे इन्होंने एक ऑप्शन ए दिया है दिल्ली, ठीक है, दिल्ली दिया है और उसके सामने लिखा हवा महल, तो ये तो नहीं है सही, ठीक है। फिर दूसरा दिया है पटना रेड फोर्ट, अब पटना में थोड़ी है लाल किला, तो ये भी नहीं है सही। अब दिया है गया और गोलघर, ठीक है, तो ये भी नहीं है। अब लास्ट में दिया है अमृतसर और गोल्डन टेम्पल, तो ये वाला जो ऑप्शन है वो करेक्ट है क्योंकि जो गोल्डन टेम्पल है वो अमृतसर में ही स्थित है, वहाँ पे सिचुएटेड है, ओके। तो इसका जो सही आंसर है वो हमारा है डी, अमृतसर और गोल्डन टेम्पल, ठीक है। तो जो analogy वाले क्वेश्चन होते हैं वो इस तरह से काम करते हैं, जो आपका फर्स्ट जो क्वेश्चन दिया जाता है उसी के जैसा सेम आपने ऑप्शन में से देखना होता है, ठीक है। तो जितने भी स्टूडेंट इस वीडियो को देखेंगे उनके लिए ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, इम्पोर्टेंट है, ठीक है, कि analogy को हम किस तरह से सॉल्व करते हैं, ठीक है।
अब आगे बढ़ते हैं। अब दूसरा क्वेश्चन इसमें दिया था, ये वाला क्वेश्चन भी हमारा UP BEd 2011 से ही, ठीक है। तो इसमें जो क्वेश्चन है वो दिया है लव और साथ में दिया है हेट, ठीक है। तो लव हो गया प्यार और हेट हो गया नफरत, ठीक है। तो ये इससे अपोजिट है, एकदम अपोजिट है, ठीक है। तो इन चार ऑप्शन में से हमने ऐसे दो पेयर देखने हैं, ठीक है, ऐसे दो पेयर देखने हैं जो एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, ठीक है। तो जो पहला हमारा ऑप्शन है वो ए, ठीक है, वो है गो और डू. तो गो मीन्स तो जाना होता है, डू मीन्स करना होता है, तो ये तो नहीं होगा इसका। दूसरा जो ऑप्शन है वो है बी, ठीक है, दूसरा जो ऑप्शन है वो है बी। तो बी में दिया नियर और वेयर, नियर होता है नज़दीक, वेयर होता है कहाँ, ठीक है। तीसरा दिया है अप एंड डाउन, अप ऊपर डाउन नीचे, और लास्ट दिया है कम सून, ठीक है। तो इसमें जो ऑप्शन सी है अप डाउन, तो ये एक दूसरे के अपोजिट है, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर होगा होगा up down. Okay, I hope आपको ये समझ आ रहा होगा। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। तो जो आगे वाला क्वेश्चन है वो भी हमारा UP BEd 2011 से ही आया है, ठीक है। इसमें जो क्वेश्चन दिया वो दिया बिहू और असम, ठीक है। तो जो बिहू है वो असम का डांस फॉर्म है, ठीक है, वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा फेमस है जो बिहू है। तो अब हमें जो चार ऑप्शन दिए हमने उसमें से देखना है। अब जो गरबा है, गरबा हमारा इसके सामने जो ऑप्शन दिया वो बंगाल दिया है, तो वो तो सही नहीं है। उसका है गिद्ध और गिद्दा, ठीक है, इसको गिद्दा है शायद ही, तो गिद्दा गुजरात में तो नहीं होता है, ठीक है, तो ये भी सही नहीं है। तीसरा है यक्षगान दिया है, वो बिहार में जो इसके साथ इन्होंने मैच किया है, बट ये भी सही नहीं है। लास्ट ऑप्शन जो हमारा है वो है भांगड़ा, जो हमारा पंजाब में होता है और पंजाब ही इन्होंने दिया है, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है डी, भांगड़ा और पंजाब। ओके, तो आपने करना क्या होता है कि जो आपके क्वेश्चन दिया हुआ होता है ना उसको ध्यान से देखना होता है कि उसमें दिया क्या क्या है, और आपका जो आंसर है ना वो आपको ऊपर से ही पता लग जाएगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। आई होप आपको ये दिखाई दे रहा है। ओके, तो बढ़ते हैं आगे। अब हमारा जो फोर्थ क्वेश्चन है वो दिया है किंग और पैलेस। जो राजा है वो महल में रहता है, ठीक है। तो ये हमारा जो फोर्थ क्वेश्चन वो कहता है। ये क्वेश्चन भी हमारा UP BEd 2010 से आया है, ठीक है। अब इसके जो ऑप्शन दिए वो दिया है ए कन्विक्ट और हाउस, ठीक है। दूसरा दिया नन टेम्पल, जो नन होती है ठीक है, वो टेंपल में नहीं, वो चर्च में रहते हैं, तो ये वाला भी गलत है, फर्स्ट वाला भी गलत है, ठीक है। और जो ऑप्शन सी है वो दिया है हेयर और होल, ये भी गलत है। जो ऑप्शन डी है लास्ट, जो हमारा लायन होता है वो हमारा डैन में रहता है, कहते हैं ना शेर की मांद, ठीक है, तो वो यहाँ पे मैच कर रहा है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो हमारा है डी, लायन और डैन। ओके ओके, इसको थोड़ा ढंग से कर लेता हूँ, दो मिनट। छोटी नो-, नोटबुक पे ना बनाया नहीं जाता है आराम से। विजिबल है आपको? ओके, ठीक है। तो जैसे हमारा ये फोर्थ वाला क्वेश्चन था, इसमें था किंग और पैलेस, ठीक है। ओके, तो जो हमारा फोर्थ क्वेश्चन था उसमें था किंग और पैलेस, तो ये हमारा मैच हुआ है लायन और डैन के साथ। ओके, तो आगे बढ़ते हैं। अब आगे हमें दिया गया है ब्रिंजल, ठीक है, ब्रिंजल जो हमारी वेजिटेबल होती है, यहाँ पे इन्होंने दिया गया है, ठीक है। आगे इन्होंने दिया है ऑरेंज, ठीक है। तो जैसे ब्रिंजल हमारी वेजिटेबल होती है तो ऑरेंज क्या होता है, ठीक है, ये भी हमारा UP BEd 2011 का क्वेश्चन है, ठीक है। तो इन्होंने जो ऑप्शन दिए वो हमें दिए हैं, ठीक है, मैं ऑप्शन आपको बता देता हूँ एक बार। इन्होंने हमें जो ऑप्शन दिए हैं वो हमें दिए हैं, ऑप्शन ए है फ्रूट, ठीक है, ऑप्शन बी है स्टेम, ऑप्शन सी है लीफ एंड ऑप्शन जो डी है हमारा, ओके, ऑप्शन जो डी है वो है हमारा रूट, जड़। तो ऑरेंज क्या होता है आप सभी को पता है, ऑरेंज एक फ्रूट होता है। तो, तो जो हमारा करेक्ट आंसर है वो ए, ठीक है, तो ऑरेंज हमारा फ्रूट होता है। ओके।